Welcome back to my new video. आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि diode क्या होता है, ये क्या काम करता है, बेसिक क्लियर करेंगे diode के बारे में। diode तो देखिए ये diode का सिंबल है। diode का सिंबल कुछ इस टाइप का होता है। ये हमारा diode है, यहाँ पे एक ये लगा होता है और इस साइड होगा जो पॉजिटिव एनोड है वो पॉजिटिव होगा और कैथोड है वो निगेटिव होगा। कैसे याद रखेंगे कि एनोड हमारा पॉजिटिव होता है और कैथोड निगेटिव होता है? तो देखिए ए बी सी डी में सबसे पहले ए आता है, उसके बाद ना सी आता है। तो जो पहले आता है उसको प्लस आप देख लीजिए और ये माइनस। ये याद करने का ट्रिक है। तो जैसे एनोड है, एनोड पहले आता है मतलब ए पहले आता है ए बी सी डी में और सी बाद में आता है। तो पहले जो आता है उसको प्लस ले लीजिए और उसको प्लस ऐसे करके आप याद कर सकते हैं। और सी बाद में आता है तो उसको निगेटिव मान लीजिए। तो सिंपल सा मतलब है, एनोड बोले तो पॉजिटिव और कैथोड बोले तो निगेटिव। तो इस अगर ये हमारा diode अगर मिल जाए तो उसको देखकर कैसे पता करेंगे कौन सा पॉजिटिव और निगेटिव होता है, उस पर तो लिखा नहीं होता है। तो देखिए ये हमारा एक diode है ये वाला, तो इसमें कैसे पहचानेंगे कौन सा प्लस है माइनस है। प्लस बोले तो एनोड कौन सा है, कैथोड कौन सा है। तो देखिए यहाँ पर पट्टी एक बनी होती है वाइट टाइप की या किसी भी कलर में होगी। यहाँ पे ये पट्टी ये जिस साइड होगी उस साइड को क्या मानेंगे, कैथोड मानेंगे। कैथोड सी लिख रहे हैं कैथोड को, और इस साइड को एनोड बोलेंगे। एनोड को ए बोल दिए तो एनोड हमारा क्या है, पॉजिटिव है और कैथोड निगेटिव है। तो ये पॉजिटिव है और निगेटिव है। एक और diode लेकर मैं बता देता हूँ कि किस साइड पॉजिटिव और निगेटिव होगा। जैसे ये हमारा एक diode है तो इसमें जैसे यहाँ पे पट्टी है इस साइड वाली, तो ये क्या हो गया, ये कैथोड हो गया और ये एनोड हो गया। और एनोड हमारा क्या होता है, पॉजिटिव और कैथोड निगेटिव। तो इस तरह से हम पहचान कर सकते हैं किसी भी diode की कि उसका पॉजिटिव और निगेटिव टर्मिनल कौन सा होता है। अब बात आती है कि diode का यूज कहाँ होता है, इसका काम क्या होता है। तो diode का सिंपल यूज है, ये diode हमारा है जो किसी एक ही डायरेक्शन में करंट को फॉलो करवाता है। जैसे हमारा ये एक एलईडी है और यहाँ पे एक diode है ये हमारा, और इससे कनेक्ट कर दिए हम ऐसे।
ये हमारा diode लग गया यहाँ पे, और यहाँ बैटरी का ये पॉजिटिव टर्मिनल और ये निगेटिव टर्मिनल, यहाँ बैटरी हम लगा दिए। ये हमारा पॉजिटिव हो गया, ये पॉजिटिव हो गया और ये निगेटिव हो गया। तो सिंबल में हमारा ये diode का क्या होता है, पॉजिटिव, ये बड़ा वाला पॉजिटिव है, छोटा वाला ये पट्टी था उधर तो ये एक डंडा है, ये वह क्या हो गया, निगेटिव इधर हो गया। तो diode के जो पॉजिटिव से पॉजिटिव को कनेक्ट किए बैटरी का, और निगेटिव को इधर से आके ऐसे घूम के निगेटिव से कनेक्ट किए, तो क्या हो गया, ये फॉरवर्ड बायस हो गया। आगे चर्चा करेंगे हम, diode हमारा दो टाइप का होता है, फॉरवर्ड बायस और एक रिवर्स बायस। तो यहाँ क्या करेगा हमारा diode, जब इधर से करंट फॉलो होगा इधर, तो हमारा यहाँ ये है, जो एलईडी है वो क्या करेगा, ग्लो करेगा। एलईडी हमारा ग्लो करेगा क्योंकि ये पॉजिटिव फॉरवर्ड बायस में है, फॉरवर्ड बायस में है तो मतलब ऑन है। और इधर से करंट फ्लो करेगा, इधर से ऐसे ऐसे करंट फ्लो करेगा और हमारा एलईडी ग्लो ग्लो करेगा। और जब हम इसी चीज़ को diode के हम कैसे लगा देंगे, ऐसे रिवर्स बायस में जब लगा देंगे तो हमारा क्या ये एलईडी ग्लो नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा, क्योंकि ये तो हमारा निगेटिव टर्मिनल हो गया, ये पॉजिटिव वाला हो गया। तो देखिए बैटरी का हमारा ये पॉजिटिव टर्मिनल और ये क्या हुआ, निगेटिव टर्मिनल। तो इधर से करंट ऐसे फ्लो करेगा और ये देखिए तो ये तो डायरेक्शन चेंज हो जा रहा है, यहाँ पॉजिटिव और निगेटिव। तो ये क्या हो गया हमारा diode इधर, ये diode करंट को आगे जाने नहीं देगा और आगे जाने नहीं देगा, सर्किट कंप्लीट नहीं होगा और हमारा एलईडी ग्लो नहीं करेगा। तो ये क्या कर रहा है diode सर्किट में क्या कर रहा है, करंट को किसी एक ही डायरेक्शन में फ्लो करवा रहा है। तो इस एग्जाम्पल से हम ये समझे कि diode क्या करता है, करंट को किसी एक ही डायरेक्शन में फॉलो होने देता है और दूसरी डायरेक्शन में यह करंट फ्लो को रोक देता है। एक और अच्छा एक एग्जाम्पल है, जैसे कि हमारा diode यहाँ सोलर जो लगा होता है स्ट्रीट लाइटें में, ये सोलर देखिए कैसे इसमें diode का यूज होता है। कैसे होता है, जब हमारा सोलर दिन में चार्ज जो दे रहा होता है तो हमारी बैटरी चार्ज हो रही होती है। मान लीजिए यहाँ क्या है, ये diode लगी है और ये बैटरी किसी एक ही टर्मिनल से जुड़ी होती है, तो मान लीजिए हम इस टर्मिनल से जोड़ दिए और सोलर से एक यहाँ से एक वायर आ रही है, यहाँ ये लग गई। अब दिन में जब तक धूप रहेगा तब क्या होगा, हमारा सोलर से इधर चार्ज होता रहेगा बैटरी, और क्या ये तो प्लस है और ये माइनस है, तो ये प्लस है, इधर से इधर से आया प्लस और इधर करंट जा रहा है। अब मान लीजिए रात हुआ, तो रात हुआ तो क्या हुआ, ये तो इधर से आना, करंट आना बंद हो गया क्योंकि धूप तो रहेगी नहीं, तो इधर से करंट आना बंद हो गया। अच्छा अब क्या हुआ, तो अब ये तो बैटरी से कनेक्टेड है तो करंट इधर से फ्लो नहीं करेगा क्योंकि रिवर्स बायस हो जाएगा, यहाँ निगेटिव है ये, तो इधर से करंट फ्लो नहीं करेगा। तो यहाँ पे भी हमारा क्या diode का यूज किया जाता है।
अगर एक diode लगा होता है ऐसे इधर से तो क्या होता हमारा, ये इधर से बैटरी से कनेक्ट होता, इधर से सोलर से लगा होता। अब मान लीजिए हमारा ये diode कैसा लगा होता है, ऐसे ऐसे कनेक्ट हुआ होता सोलर से, तो इधर से तो करंट आएगा और ये माइनस हो गया प्लस हो गया, ये तो रिवर्स बायस में हो जाएगा, तो हमारा बैटरी चार्ज ही नहीं होगा। तो इसलिए जि, जिस साइड से हमारी करंट चाहिए उस तरह के हम diode लगाते हैं फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस में। और ये अगर diode नहीं लगा होता तो करंट क्या है, यहाँ से यहाँ तक तो जाता, तो जाता तो क्या होता हमारा वेस्टेज होता, यहाँ पे पावर वेस्टेज होता, क्योंकि वायर में तो क्या होता है रेजिस्टेंस होता है, तो कुछ तो कुछ तो वेस्टेज होता। तो इसलिए ये diode यहाँ लगाया जाता है ताकि करंट इधर से फिर वापस उधर ना जाए। तो diode यहाँ देख लेते हैं, diode हमारा दो प्रकार का होता है। एक क्या होता है, एक फॉरवर्ड बायस, एक होता है फॉरवर्ड बायस और दूसरा रिवर्स बायस। अब देख लेते हैं फॉरवर्ड और रिवर्स बायस क्या होता है। तो जब एक diode, ये हमारा ये सिंबल हो गया diode का, और ये जब बैटरी के यहाँ पॉजिटिव टर्मिनल से ये कनेक्ट हो और दूसरा निगेटिव से, मतलब diode, diode जो है, diode का पॉजिटिव टर्मिनल और इसका निगेटिव टर्मिनल, अगर diode का पॉजिटिव टर्मिनल बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्टेड हो और उसका निगेटिव टर्मिनल बैटरी के निगेटिव से कनेक्टेड हो, तो ये कहा जाता है क्या, फॉरवर्ड बायस। ये हो गया फॉरवर्ड बायस, ये फॉरवर्ड बायस होता है। ये जो सिंबल होता है बड़ा सा और छोटा सा, बैटरी में किसी सर्किट में शो किया जाता है, जो बड़ा वाला होता है वो क्या होता है, पॉजिटिव होता है, और जो छोटा वाला होता है वो निगेटिव होता है। तो ये तो हमारा हो गया फॉरवर्ड बायस। सिंपल सा है, क्या होगा कि जो पॉजिटिव टर्मिनल है diode का, अगर वो पॉजिटिव वो बैटरी से कनेक्टेड होगा तो क्या होगा, फॉरवर्ड बायस में होगा, और निगेटिव निगेटिव से। और रिवर्स बायस बोले तो, रिवर्स बायस बोले तो ये हमारा diode हो गया और ये कनेक्टेड होगा हमारा बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से, और ये होगा पॉजिटिव टर्मिनल से। ये छोटा वाला है तो क्या है, ये छोटा वाला हो गया निगेटिव और बड़ा वाला पॉजिटिव। और diode का इस साइड वाला ये पॉजिटिव है, ये निगेटिव है। तो देखिए diode के पॉजिटिव से बैटरी के निगेटिव से कनेक्टेड है, तो ये क्या हो गया, रिवर्स बायस में। यहाँ भी देखिए diode के निगेटिव बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्टेड है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया रिवर्स बायस में।
रिवर्स बायस। उल्टा कनेक्टेड है तो क्या हो गया, ये सिंपल रिवर्स बायस हो गया। तो होप आप इस छोटे से वीडियो से diode के बारे में, diode के टाइप्स, काम कैसे करते हैं, इसके बारे में आप समझे होंगे। जिस तरह ये हमारा diode यहाँ पे एक ही डायरेक्शन में यूज हो रहा था करंट को फ्लो करवाने में, इसी तरह ये diode के बहुत सारे काम होते हैं। जैसे इलेक्ट इलेक्ट्रॉनिक्स में इसका यूज हो जाता है। जैसे चार हमारे diode लगे होते हैं, जुड़ दिए जाते हैं, तो वो एक ब्रिज के रूप में रेक्टिफायर का काम करते हैं और इसमें भी हाफ वेव और फुल वेव रेक्टिफायर के जैसे काम कर सकते हैं हमारा ये diode. तो मिलेंगे हम अगली वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग।